नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं अपना मनपसंद चैनल sanskritvidyapeeth। आज की वीडियो का विषय है sanskrit mein swar kitne hote hain और कौन-कौन से होते हैं। अगर आप इस चैनल के लिए नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि हर एक वीडियो आप तक समय पर पहुंच जाए। तो अब ध्यानपूर्वक सुनिए और पढ़िए। sanskrit mein स्वरों की संख्या तेरह होती है। अब अगला सवाल है कि संस्कृत में तेरह स्वर कौन-कौन से हैं। संस्कृत भाषा की वर्णमाला में तेरह स्वर माने जाते हैं। वो हैं जैसे अ, आ, ई, ई, उ, ऊ, री, री, ल, री, ए, ए, ओ, औ। आज के मरीज वीडियो में हमने जाना कि sanskrit mein swar kitne hote hain और कौन-कौन से होते हैं। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ।